जय हिंद सभी को। तो भाई कैसे हो सभी? तो भाई आपके लिए Good News है, जो भाई दसवीं बारहवीं या फिर आईटीआई जिनके पास है उनके लिए एक बहुत ही अच्छी Good News है। जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छा मौका है। जो भाई दसवीं पास है वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, बारहवीं पास है वो भी कर सकते हैं, और जो आईटीआई जिनके पास वो भी कर सकते हैं। भाई ये भर्ती है coast guard की, ठीक है। coast guard की वैकेंसी पहले भी आई थी 2023 में, और अब ये दूसरी वैकेंसी इसकी होने वाली है 2023 की। तो उसके बारे में भी मैंने आपको बताया था पहले भी। और इसमें जो भाई दसवीं पास है उसको दसवीं पास के हिसाब से पोस्ट मिलेगी, जो बारहवीं पास है उसको बारहवीं पास के हिसाब से पोस्ट मिल जाएगी, और जो आईटीआई जिनके पास है डिप्लोमा है उनको उसके हिसाब से पोस्ट मिलेगी। इसमें आपको जो सैलरी मिलेगी वो लगभग अस्सी हज़ार तक आपको मिलती है, ठीक है। और ड्रेस जो है इसकी वर्दी है, ये आपको साइड में दिखाई दे रही है, ऐसी इसकी वर्दी होती है जो मतलब एक इंडियन नेवी की तरह इसकी वर्दी होती है, जो इंडियन नेवी होती है उसके जैसा इसका ड्रेस होता है देखने में। इससे संबंधित जो पूरी न्यूज़ है वो भी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, ठीक है। इसलिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहना ताकि मतलब आपको जो हर चीज़ आसानी से समझ आ सके, ठीक है। ये भाई इसका ऑफिशियल notification जो आप देख सकते हो जो आया है, ये मतलब दैनिक भास्कर की एक न्यूज़ है कि सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर, इंडियन Coast Guard ने 10 अलग अलग पदों पर वैकेंसी निकाली है, जिसमें शामिल होने के लिए दसवीं और बारहवीं पास उम्मीदवार 4 सितंबर तक ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद रिटन टेस्ट के आधार पर उम्मीदवारों का सिलेक्शन किया जाएगा, मतलब आपका रिटन टेस्ट इसमें लिया जाएगा पहले, उसके आधार पर आपका जो है सिलेक्शन होगा। ये कुछ वैकेंसी डिटेल्स है, मतलब किस किस में इसमें वैकेंसी है। जैसे इंडियन Coast Guard भर्ती के तहत store keeper, engine driver, draughtsman, civilian motor transport driver, ये सारी इसमें वैकेंसियाँ हैं, जिसमें एमटीएस भी है, एटीएस, एमटीएस स्वीपर भी है, ये सारी इसमें वैकेंसी आपको मिल जाएंगी। और सैलरी की इसमें बात करें तो भाई सैलरी इसमें आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक इसमें सैलरी दी जाएगी। अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो भाई इस भर्ती में आवेदन करने वाले उम्मीदवारों को योग्यता के अनुसार शॉर्ट लिस्ट कर रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। मतलब पहले उनकी जो रिटन टेस्ट के लिए जिनको बुलाएंगे उनकी एक लिस्ट निकाली जाएगी, उसके बाद आपको जो है रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। रिटन टेस्ट में general knowledge, mathematics, general English और संबंधित ट्रेड विषयों से सवाल पूछे जाएंगे। ये आपके जो सिलेबस हैं, ठीक है, इसके जो रिटन टेस्ट के लिए जो सिलेबस है वो ये है। इसके बाद मेरिट के आधार पर उम्मीदवारों को पोस्टिंग दी जाएगी। हालांकि पोस्टिंग से पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किया जाएगा, मतलब आपकी जो मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपको जो है इसमें पोस्टिंग दी जाएगी। योग्यता की अगर बात करें, मतलब इसमें कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो इंडियन coast guard civilian vacancy के लिए उम्मीदवार का दसवीं और बारहवीं पास होना ज़रूरी है। हालांकि पद के अनुसार आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए। मतलब आईटीआई डिप्लोमा जो जिनके पास है, जो पद आप चाहिए आपको, उसके हिसाब से आपके पास आईटीआई डिप्लोमा होना चाहिए। बाकी दसवीं बारहवीं पास भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब इसमें बात आती है आयु सीमा की, तो भाई भर्ती प्रक्रिया में आवेदन करने वाले उम्मीदवार की उम्र 18 साल से कम और 30 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। मतलब 18 से 30 साल के बीच में अगर आपकी उम्र है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छा मौका है। हालांकि उम्मीदवार की आयु सीमा में सरकारी नियमों के अनुसार छूट दी जाएगी। जो मतलब कुछ सरकारी नियम है, जैसे आप फॉर्म भरने जाओगे तो उसके बाद आपको मतलब फॉर्म में आपको दिखा दिए जाते हैं, तो उसके बाद आपको छूट भी उसमें मिलती है। और भाई इसमें जो आप आवेदन करोगे इंडियन coast guard में अप्लाई करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, join Indian coast guard dot C D A C dot in पर जाकर आप इसमें अप्लाई कर सकते हो ऑनलाइन।
तो भाई उम्मीद करता हूँ आपको सारी बातें जो हैं समझ आ गई होंगी, लेकिन फिर भी अगर कोई कन्फ्यूजन है, कोई प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट कर देना, आपको आपके कमेंट का जवाब मिल जाएगा। सो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।